गरीब बहू के घर आई जब अमीर सहेली। ओहो, तुम दोनों कहाँ रह गई थी? कब से मैं इंतजार कर रही हूँ। पारुल, आरती, तुम लोग जल्दी से नहीं आ सकते थे क्या? मेरे लेग्स में दर्द हो रहा है। पता भी है कल मैं कितना महंगा प्रोडक्ट लेकर आई हूँ अपनी स्किन के लिए, और तुमने मुझे यहाँ खड़ा करवा दिया। आरती, ओहो सॉरी यार, तू तो बुरा मान गई। <laughs> चल नौटंकी कम कर, दो मिनट लेट हुए हैं बस। वही तो। एक मिनट पारुल, तू तो अपनी कार से आती है, मेरी तरह तो तू लेट कैसे हो गई? और ये आरती की बच्ची, इसके घर गई थी क्या तू? ये गरीब है तो पैदल ही आई होगी, आज भी रोज की ही तरह। ओए प्रीता, तू बार बार हमारे बीच अमीर गरीब की बात मत लाया कर, क्योंकि हमारे बीच ऐसा कुछ नहीं, समझी? आरती रोज पैदल आती है, आज मेरी कार खराब हो गई थी, इसलिए मैं आराम से बात करती हुई आरती के साथ पैदल पैदल आ रही थी कॉलेज। अच्छा, फिर तो आज मेरी भर भर के चुगली की होगी तुम दोनों ने साथ में। अरे यार, ये तो क्या सोचने लग गई है, हम दोनों तेरे दोस्त हैं, चुगली क्यों करेंगे भला? चल अंदर चलते हैं, लेक्चर का समय हो गया है। Okay let's go.
आरती एक गरीब परिवार से थी, फिर भी प्रीता और पारुल उसकी अमीर सहेलियां थी। एक मिनट एक मिनट, दरअसल प्रीता अमीर थी नहीं, पर अमीर होने का दिखावा जरूर किया करती थी। लेक्चर खत्म होने के बाद तीनों सहेली मोमोज खाकर अपने घर पहुंच जाती हैं। तभी बैग रखकर प्रीता टीवी चलाती है, जो कि ठीक से चलता नहीं है।
ओहो, ये डिब्बा फिर खराब हो गया। मैं आपसे कितनी बार कहूँ एक नया एलईडी टीवी ले लीजिए, कब तक इस खटारे में देखेंगे? बेटा, जितनी चादर हो उतने ही पैर फैलाने चाहिए, समझी तू? तुझे तो पता नहीं अपने आप को कौन सी तू विक्टोरिया की रानी समझती है। अरे माँ, मुझे अमीरों की तरह रहना पसंद है। आप तो जानती है ना मेरी सहेली पारुल कितनी अमीर है, कार से ही आती है और कार से ही हर जगह जाती है। चलाओ ना ये टीवी। इस टीवी के डिब्बे में दो झापड़ मार अगर टीवी देखना है, वरना रसोई के काम में लग मेरे साथ। नहीं, मुझे टीवी देखना है थोड़ा।
फिर कुसुम सब्जी काटने में लग जाती है और प्रीता टीवी के ऊपर दो हाथ मारती है, जिससे चैनल आ जाता है और वो देखने लगती है। फेकूचंद प्रीता का स्वभाव तो आपकी समझ में आ ही गया होगा। अब चलते हैं हमारी प्यारी आरती के पास, जहां वो अपने गरीब झोपड़ी में भी अपने माँ बाप का बहुत ख्याल रखती थी।
माँ, पिताजी, ये लीजिए आपका खाना, उसके बाद आप दोनों को समय से दवाई भी खानी है, समझे ना?
हाँ हाँ बेटी, हम समझ गए। देखना शेफाली, हमारी आरती बिटिया कितनी बड़ी हो गई। कभी ये छोटी थी, हम इसका ख्याल रखते थे, और अब ये हमारा।
जी वक्त बदल गया, लेकिन प्यार और हालात वही हैं। इतनी सयानी हो गई है, अब इसके लिए रिश्ता देख लेना चाहिए।
हाँ, तुम बिल्कुल ठीक कहती हो।
तभी रिश्ते की बात सुन आरती शर्मा कर अपने कमरे में चली जाती है। एक तरफ़ तीसरी सहेली पारुल, जो कि अपने घर में एक शहजादी की तरह रहती थी, जिस पर पैसों की कोई कमी नहीं थी। कुछ ही समय बाद आरती की शादी वीर से एक गरीब ससुराल में हो जाती है। पारुल की शादी अमीर ससुराल के लड़के विराट से हो जाती है और प्रीता भी एक मिडिल क्लास दीपक नाम के लड़के से शादी कर अपना घर बसा लेती है। उसकी फेंकने की आदत अभी भी बरकरार थी। अगर वो रसगुल्ले खाती थी तो दूसरों को काजू कतली की बर्फ़ी बतलाती थी। ऐसे ही एक दिन आरती हालचाल के लिए प्रीता को कॉल करती है।
अरे हेलो प्रीता, कैसी है तू? शादी के बाद तूने फ़ोन भी नहीं किया मुझे, तो मैंने सोचा कि मैं ही कर लूँ। अरे वाह, मैं अभी स्पा में आई थी, मेरे पैरों की मसाज हो रही है और फेशियल वगैरह थोड़ा अपने पर भी तो ध्यान देना होगा ना, बस उसी में मगन थी मैं।
अरे शर्म नहीं आती तुम्हें झूठ बोलकर?
चुप करो, अगर तुम्हारी जुबान की बात मेरी गरीब सहेली ने सुन ली तो अच्छा नहीं होगा। अरे थोड़ा अपने आप को अमीर दिखाने के लिए जताना पड़ता है, वैसे तो तुम कमाते हो ही नहीं इतना। चलो पैर दबाओ। हेलो, हाँ आरती, मैं तो बहुत अच्छी हूँ, तू बता क्या कर रही है? चूल्हे पर रोटी पका रही है क्या? नहीं, अब तो खाना बन गया है, भगवान ने जो किस्मत में दिया है वैसे ही रहना होगा ना। अच्छा बहुत समय हो गया, मेरे घर पर मुझसे मिलने आ जा। अरे बाबा, अभी मेरा बहुत बिजी शेड्यूल है, मुझे किटी पार्टी में भी जाना है, शॉपिंग करनी है, बाद में टाइम निकाल कर आऊंगी। अच्छा मैं रखती हूँ, बाय।
प्रीता, तुम गली मोहल्ले में फेंकती थी, झूठ बोलती थी, चलता है, पर अपनी पुरानी सहेलियों से तो सच बोलो। तुम्हारा ये झूठ तुम्हें एक दिन भारी पड़ेगा।
हो गया तुम्हारा, अब चुप रहो।
तीनों सहेलियां अपने अपने जीवन में जी रही थीं, लेकिन पारुल बहुत समझदार और दोस्ती को अच्छे से निभाने वाली लड़की थी। एक दिन अलमारी में वो अपनी तीनों की तस्वीर देखकर कहती है,
बहुत समय हो गया, हम तीनों शादी के बाद एक बार भी नहीं मिले। क्यों ना प्रीता और मैं आरती को सरप्राइज देने चली, वो खुश हो जाएगी।
पारुल प्रीता से कॉल पर बात करके उसे आरती के घर चलने को कहती है, जिसके लिए वो बहुत नखरे दिखाती है, लेकिन अंत में मान जाती है। और एक दिन दोनों अमीर सहेलियां हाथ में कुछ तोहफे लिए अपनी गरीब सहेली के घर आती हैं।
आरती सरप्राइज, कैसी है? अरे तुम दोनों अचानक से, तुम्हें देखकर मुझे बहुत खुशी हुई है। मैं ठीक हूँ, तुम कैसी हो? अंदर आकर बैठो। ओफो, ये क्या, चूरू पीस चारपाई है ये तो। तू पहले भी गरीब थी और अभी भी गरीब है आरती, कम से कम अमीर घर में शादी करती तो तेरी किस्मत बदल जाती। अच्छा जीजा जी पर कम से कम बाइक तो होगी, देख मेरे वाले के पास चार पहिए की कार है, कार।
तभी चारपाई पर पड़े वीर की खांसी की आवाज आती है। आरती, आरती, जरा पानी देना।
अरे तुम्हारे जीजा जी की तबीयत खराब है, एक मिनट में आती हूँ इन्हें पानी देकर।
तभी आरती अपने हाथ से अपने पति को पानी पिलाती है।
अरे आरती, जीजा जी को क्या हुआ? बहुत तबीयत खराब लग रही है, तूने हमें कुछ बताया क्यों नहीं? तुम लोगों से बताकर क्या, तुम्हारी शादीशुदा ज़िंदगी खराब कर दी। पंद्रह दिन से उनकी तबीयत बहुत खराब है। डॉक्टर ने उनकी पथरी का ऑपरेशन करने को कहा है और मेरे पास बिल्कुल पैसे नहीं हैं। जितना था सब गहने बेचकर इलाज करवा दिया। तब से घर में ही ख्याल रख रही हूँ। तुम चिंता मत करो, अभी ठीक है वो। अरे तुम दोनों अपने अपने पति को क्यों नहीं लाए? अरे वो मैं इतनी जल्दी में आई कि मुझे उनको साथ लाना याद ही नहीं रहा। और मैं तेरी जीजा जी को कैसे लाती आरती? तू तो जानती है पैसे कमाने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है। वो अपनी कार से मुझे इसके घर पर छोड़कर चले गए क्योंकि मीटिंग भी थी। अच्छा कोई बात नहीं, तो तुमसे तो मैंने चाय नाश्ता पूछा ही नहीं, मैं अभी आई। अरे यार सुबह मैंने बस ब्रेकफास्ट किया था, कुछ खा कर नहीं आई, तो कुछ खाने का लिया मेरे लिए। ठीक है, अभी लाती हूँ।
आरती चटनी रोटी लाकर देती है तभी।
हे भगवान, ये क्या दे रही है? मैं फाइव स्टार होटल का खाना खाने वाली और मुझे रोटी चटनी खिला रही है। यहाँ पर तो मुझे गर्मी भी लग रही है, पंखा भी हाथ वाला है, तेरे घर पर तो सो भी नहीं सकते। अगर मैं अपनी गाड़ी लाती तो उसी में ही सो जाती, एसी चलाकर। रहती कैसे है तू यहाँ? बस कर प्रीता, तुझे उसकी हालात पता है, तू ऐसे क्यों बोले जा रही है?
प्रीता की बात सुन आरती को शर्मिंदगी महसूस होती है, फिर पारुल उसे समझाती है। इतने में शाम हो जाती है और वीर की तबीयत खराब होने लगती है।
आरती, आरती मुझे बहुत दर्द हो रहा है, अस्पताल ले चलो। आ
हे भगवान, अब मैं क्या करूं? उनकी हालत बहुत खराब हो रही है। प्रीता तू कुछ करना, जीजा जी को बुलाकर, उनके पास गाड़ी है ना, वही इन्हें जल्दी से अस्पताल ले चलेंगे और तुम मुझे थोड़े पैसों की भी मदद कर देना।
तभी वहां स्कूटर की आवाज आती है और दीपक आता है।
अरे दीपक जीजा जी आप? प्रीता बता रही थी आपके पास गाड़ी है, आप स्कूटर पर क्यों आए हैं?
अरे साली साहिबा, आपको कोई गलतफहमी होगी, मेरे पास तो स्कूटर ही है, आपकी सहेली ज्यादा ही फेंकती है।
क्या प्रीता, तूने झूठ बोला? अब मैं क्या करूं? मेरे पति की तबीयत कैसे ठीक होगी? वीर जी आप चिंता मत कीजिए, सब ठीक हो जाएगा। आरती तू चिंता मत कर, मैं गाड़ी लेकर आई हूँ, जीजू को उसमें लेकर चल।
फिर बारिश होने लगती है। जल्द से पारुल कार ड्राइव करके आरती और वीर को जल्दी से हॉस्पिटल पहुंचाती है, जहां डॉक्टर उसका ऑपरेशन करते हैं। उसी के बाहर दीपक प्रीता को डांट रहा होता है। देखा, तुम्हारी अमीर दिखावे ने तुम्हारी सहेली की आशा को कैसे तोड़ दिया। इसीलिए बोलते हैं कभी पैसों का दिखावा नहीं करना चाहिए जब तुम किसी के काम ना आ सको।
तूने बहुत गलत किया प्रीता, बहुत गलत किया। वो तो शुक्र है आज पारुल यहाँ थी। हाँ प्रीता, गलत किया। I hope तो दोबारा ऐसा ना करे, क्योंकि आज आरती को तेरी जरूरत थी। कल को तुझे ऐसी तकलीफ होती तो हम तुझे पैसे वाला सोचकर तेरी मदद ना करते तो? नहीं नहीं, मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है, तुम सब मुझे माफ़ कर दो। दीपक I am sorry, दोबारा मैं ऐसी हरकत कभी नहीं करूँगी। जितनी चादर है उतने ही पैर पसारूंगी।
अरे मिसेस आरती, खुश हो जाइए, आपके पति खतरे से बाहर है और उनका ऑपरेशन भी हो गया, अब वो बिल्कुल ठीक है।
सच? Thank you doctor, thank you Parul, तेरी वजह से मेरे पति बिल्कुल सही सलामत हैं।
इस तरह प्रीता का फेंकना और अमीरी का दिखावा करने का ढोंग खत्म होता है। साथ ही में उसे अपनी गलती का एहसास हो जाता है और आरती का पति भी ठीक हो जाता है, जिसके बाद तीनों सहेलियां अपनी दोस्ती को आगे तक बनाए रखती हैं।